नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Drishti IAS के environment this week programme में। इस प्रोग्राम के अंतर्गत हम पिछले एक सप्ताह की लगातार चर्चा में रही पर्यावरणीय खबरों पर आपके साथ विस्तार से चर्चा करते हैं, ताकि इनसे संबंधित अगर कोई भी प्रश्न आपके एग्जामिनेशन में आए तो उससे आप ठीक कर सकें और अपनी परीक्षा को क्वालिफाई कर सकें। सामान्यतः हम पिछले एक सप्ताह की चार से पांच खबरों को इस प्रोग्राम में कवर करते हैं, तो इस बार की कौन सी भी महत्वपूर्ण पर्यावरणीय खबरें हैं जिन पर आज हम इस प्रोग्राम में चर्चा करने की को-, कोशिश करेंगे। पहली खबर होगी हमारे नवीनतम टाइगर रिजर्व की, यानी जो नवीनतम न्यूएस्ट जो बाघ अभ्यारण्य अधिसूचित किया गया है वो कहां पर अधिसूचित किया गया है और उसकी महत्वपूर्ण विशेषताएं क्या है, उसको अधिसूचित करने का क्या कारण है, इस पर विस्तार से बात करेंगे। हाल ही में केंद्र सरकार ने, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने नेचुरल फार्मिंग पर एक मिशन को भी घोषित कर दिया है, मिशन को भी मंजूरी प्रदान कर दी है। तो नेचुरल फार्मिंग क्या है, प्राकृतिक खेती क्या होती है और इस पर मिशन क्यों महत्वपूर्ण है, इस पर बात करेंगे। वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग लगातार दिल्ली एनसीआर के क्षेत्र में वायु गुणवत्ता की खराब स्थिति के कारण चर्चा में रहा है, तो वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग के बारे में भी सामान्य जानकारी, बुनियादी जानकारी यहाँ पर हासिल करने की कोशिश करेंगे। साथ ही आप जानते हैं कि 11 नवंबर 2024 से 22 नवंबर 2024 तक अजरबैजान के बाकू शहर में COP 29 की बैठक हुई है। हालांकि ये बैठक 22 नवंबर 2024 के बाद भी लगातार आगे के दिनों में भी जारी रही, अपनी नियत अवधि से आगे भी जारी रही और उसका कारण ये था कि कुछ महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा का निपटारा नहीं हो सका था। तो इस पूरी बैठक के महत्वपूर्ण निष्कर्ष क्या रहे हैं उसको भी जानने की कोशिश करेंगे। इन सभी महत्वपूर्ण टॉपिक्स पर लगातार विस्तार से चर्चा होगी, लेकिन उससे पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है और सूचना यह है कि अब यूपीएससी का हब मुखर्जी नगर नहीं नोएडा होगा। Drishti IAS मुखर्जी नगर की क्लासेस अब नोएडा में शिफ्ट हो चुकी हैं। यूपीएससी की तैयारी के लिए मुखर्जी, मुखर्जी नगर नहीं नोएडा चलें, क्योंकि Drishti IAS मुखर्जी नगर की सभी क्लासेस अब नोएडा में होंगी। और नोएडा में कहाँ होंगी? नोएडा सेक्टर-15 में होंगी। हमारा पता होगा C one seventy one two, one seventy one by two, ब्लॉक A, सेक्टर-15, नोएडा, उत्तर प्रदेश। और ये स्थान नोएडा सेक्टर-15 मेट्रो स्टेशन के पास स्थित है। साथ ही आप 9311 406 440 पर भी कॉल कर सकते हैं। नोएडा में दो महत्वपूर्ण बैच शुरू हो रहे हैं। हिंदी माध्यम का आईएएस जीएस फाउंडेशन कोर्स 9 दिसंबर से नोएडा में प्रारंभ होगा, जिसका समय होगा सुबह 11:30 बजे। इसी प्रकार से इंग्लिश माध्यम का भी आईएएस जीएस फाउंडेशन कोर्स 12 दिसंबर से प्रारंभ होगा, जिसका समय होगा शा-, शाम को 6 बजे। लखनऊ में भी हिंदी माध्यम का आईएएस जीएस फाउंडेशन कोर्स 29 नवंबर से प्रारंभ हो रहा है, जिसका समय होगा सुबह 11:30 बजे। और इंग्लिश माध्यम का भी जीएस फाउंडेशन कोर्स 29 नवंबर से ही प्रारंभ हो रहा है लखनऊ में, जिसका समय होगा 11:30 बजे सुबह।
इसी प्रकार से प्रयागराज में भी हिंदी माध्यम का आईएजीएस फाउंडेशन कोर्स 2 जनवरी 2025 से प्रारंभ होगा, जिसका समय होगा बैच का शाम को 6 बजे। आप 87501 87501 पर भी कॉल कर सकते हैं, इनके बारे में अधिक जानकारी हासिल कर सकते हैं और सफलता की दिशा में आगे बढ़ सकते हैं इन बैचेस में एडमिशन लेकर के। अब हम अपनी पहली खबर की तरफ लौटते हैं, लेकिन उससे पहले आप ये भी जान लीजिए कि इन सभी प्रोग्राम की जो पीडीएफ फाइल है आपको environment this week Telegram channel पर उपलब्ध कराई जा रही है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए Telegram Link पर जाकर, टेलीग्राम चैनल की लिंक पर जाकर के आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं और साथ ही environment this week Drishti IAS का टेलीग्राम चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। पहली खबर हमारी विशेष रूप से महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत के छप्पनवें टाइगर रिजर्व की स्थापना की अधिसूचना को जारी कर दिया गया है। ये भारत का छप्पनवां टाइगर रिजर्व जो कि नवीनतम बाघ अभ्यारण्य है, ये छत्तीसगढ़ में स्थापित किया गया है और छत्तीसगढ़ में स्थापित किया गया है और इसका नाम क्या है? नाम है इसका गुरु घासीदास तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व। तो इसके बारे में विस्तार से जानकारी हासिल करेंगे। ये छत्तीसगढ़ में स्थित है, ये तो आपने जान लिया है, और इसका जो क्षेत्रफल है वो है दो हजार आठ सौ उनतीस दशमलव तीन आठ सात वर्ग किलोमीटर, जो कि इसे भारत का तीसरा सबसे बड़ा बाघ रिजर्व बना देता है, बाघ अभ्यारण्य बना देता है इसके क्षेत्रफल के कारण। क्षेत्रफल के कारण ये भारत का तीसरा सबसे बड़ा बाघ रिजर्व होगा। इसमें कौन सा क्षेत्र कवर होगा? इसमें छत्तीसगढ़ में उत्तरी क्षेत्र पड़ने वाला, जिसको हम उत्तरी आदिवासी सरगुजा क्षेत्र कहते हैं, उसके चार जिले इसमें पड़ेंगे। कौन कौन से जिले होंगे? एक जिला होगा मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी भरतपुर जिला, इसके अलावा कोरिया, सूरजपुर और बलरामपुर जिले इसके अंतर्गत कवर होंगे गुरु घासीदास तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व के अंतर्गत। अगर हम इस क्षेत्र में वन्य जीव विविधता की बात करें, वन्य जीवों की वाइल्ड लाइफ की डाइवर्सिटी की बात करें, तो यहाँ पर वन्य जीवों के साथ साथ बहुत अलग अलग वानस्पतिक प्रजातियां भी पाई जाती हैं, जैसे वन्य जीवों की बाघ, हाथी, भालू, गिद्ध, तेंदुए और कई अन्य प्रजातियों के साथ यहाँ पर साल, साजा, धौड़ा और कुसुम के पेड़ और कई तरह की अन्य वानस्पतिक प्रजातियां भी पाई जाती हैं, जो इस क्षेत्र को जैव विविधता के दृष्टिकोण से बेहद ज्यादा समृद्ध बना देती हैं और विशेष रूप से ये खास हो जाता है। छत्तीसगढ़ में अगर वर्तमान बाघ जनसंख्या आबादी की बात करें तो बाघों की आबादी छत्तीसगढ़ में 30 है, जिनमें से गुरु घासीदास तमोर पिंगला रिजर्व में 5 से 6 बाघ माने जाते हैं। अलग अलग अध्ययनों के अनुसार बाघों की संख्या में हाल ही में एक गिरावट भी देखी गई है छत्तीसगढ़ के अंतर्गत। जैसे एक आंकड़े के अनुसार वर्ष 2024 में छत्तीसगढ़ में बाघों की आबादी 46 थी, जो कि वर्ष 2022 में घट करके केवल 17 हो गई है। और यही कारण है कि छत्तीसगढ़ में बाघों की आबादी को बढ़ाने के प्रयास लगातार जारी हैं और ये छत्तीसगढ़ का अब चौथा टाइगर रिजर्व और भारत का छप्पनवा टाइगर रिजर्व, जिसको हम गुरु घासीदास तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व के नाम से जानेंगे, ये अभी इसको स्थापित करने की अधिसूचना को जारी कर दिया गया है। छत्तीसगढ़ में बाघों की आबादी को बढ़ाने के किस प्रकार से प्रयास चल रहे हैं उसको भी एक तरह से आप देख लीजिए। इसमें बाहर से जो दूसरे टाइगर रिजर्व है वहां से बाघिनों को लाने की भी एक महत्वपूर्ण योजना है। छत्तीसगढ़ में जो नर मादा बाघ अनुपात है उसमें सुधार करने के लिए मध्य प्रदेश के बांधवगढ़ और संजय दुबरी से बाघिनों को लाने की योजना है। आप जानते हैं कि ये दोनों छत्तीसगढ़ के बराबर में ही स्थित मध्य प्रदेश राज्य, राज्य के महत्वपूर्ण टाइगर रिजर्व है, बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व और संजय दुबरी टाइगर रिजर्व। तो यहाँ से बाघिनों को लाने की योजना है। इसके अलावा अन्य संरक्षण प्रयासों को ध्यान में रखें तो यहाँ पर बाघों की आबादी का बेहतर तरीके से ख्याल रखने के लिए एक त्वरित प्रतिक्रिया दल, आप कह सकते हैं कि एक रैपिड रिस्पॉन्स टीम बनाने, साथ ही ग्रामीणों के साथ एक बेहतर तालमेल विकसित करने, ताकि इस प्रकार की संरक्षण योजनाओं में उनके सहयोग को भी स्थापित किया जा सके और वन्य जीव संरक्षण बढ़ाने सहित विभिन्न उपायों को शामिल किया गया है। इनको क्रियान्वित करने की कोशिश की जाएगी ताकि छत्तीसगढ़ में बाघों की आबादी को बढ़ाने में एक सफलता प्राप्त की जा सके। छत्तीसगढ़ में जो अन्य बाघ रिजर्व हैं वे कौन-कौन से हैं? एक है, आप जानते हैं कि अचानक मार टाइगर रिजर्व है छत्तीसगढ़ में पहले से ही ये अचानक मार टाइगर रिजर्व स्थापित है। इसके अलावा एक टाइगर रिजर्व आप जानते हैं कि इंद्रावती यहाँ पर स्था-, स्थापित है और एक और टाइगर रिजर्व है जिसको आप सीता नदी के नाम से जानते हैं और इसका पूरा नाम मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि इसको ये पूरा नाम नहीं है सीता नदी टाइगर रिजर्व का। इसका कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि छत्तीसगढ़ में जो टाइगर रिजर्व है जिसमें सीता नदी नाम आता है उसका पूरा नाम क्या है। इसके अलावा बाघ संरक्षण की जो तैयारियां अधिकारियों द्वारा छत्तीसगढ़ के अंतर्गत की जा रही है, उन संरक्षण की तैयारियों के बारे में भी कुछ बेसिक तथ्यों को आपको जान लेना चाहिए। संरक्षण की तैयारी इस प्रकार से है कि जो बाघ संरक्षण योजना है उसमें छत्तीसगढ़ में बुनियादी ढांचे में सुधार किया जाएगा। इसका मतलब क्या है? बुनियादी ढांचे में सुधार करने का सीधा मतलब है कि ये जो तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व है ये इसका आधा क्षेत्र ऐसा है, वो हिली एरिया है, पहाड़ी एरिया है, तो वहां पर सड़क नेटवर्क को स्थापित करने और साथ ही गश्त को बढ़ाने के लिए एक सामान्य इंफ्रास्ट्रक्चर अवसंरचना की भी जरूरत पड़ेगी। इसलिए बुनियादी ढांचे में सुधार यहाँ तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व के अंतर्गत विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाता है। बाघ संरक्षण अगर करना है, इसी प्रकार से बाघों के लिए शिकार आधार को बढ़ाना भी योजना में शामिल है। वन्य जीव गलियारे को मजबूत करना भी योजना का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, ताकि तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व का जो गलियारा है इसको संजय दुबरी टाइगर रिजर्व और साथ ही बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व से जोड़ा जा सके। और अगर मध्य प्रदेश में आप जानते हैं कि लगातार बाघों की संख्या बढ़ रही है, तो बाघों की संख्या अगर मध्य प्रदेश में बढ़ रही है और वहां पर जो वयस्क और उपवयस्क जो टाइगर है वो अगर दूसरे क्षेत्र में गमन करना चाहते हैं तो एक ऐसा मजबूत गलियारा उपस्थित होना चाहिए जो वहां पर जो अतिरिक्त जनसंख्या, अतिरिक्त आबादी बाघों की है, गलियारे के माध्यम से संज इस तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व में बाघ आ सके और यहाँ पर बाघों की संख्या को बढ़ाया जा सके, गलियारे का ये महत्व। इसी प्रकार से मानव वन्यजीव संघर्षों को का पर्याप्त प्रबंधन करना ताकि बाघों को किसी प्रकार से नुकसान ना हो, बाघों की आबादी को नुकसान ना हो, ये भी योजना का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। इसी प्रकार से आवास सुधार भी विशेष रूप से महत्वपूर्ण हो जाता है। बाघ संरक्षण को समर्थन देने के लिए घास के मैदानों सहित जल निकायों का प्रबंधन करना, उनका विकास करना, साथ ही चीतल और जंगली सुअर जैसे शिकार जानवरों का स्थानांतरण क्षेत्र में करना भी योजना का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, ताकि बाघों के शिकार को, शिकार आधार को बढ़ाया जा सके, उनको भोजन की किसी प्रकार से कमी ना हो। इसी प्रकार से रिजर्व मध्य प्रदेश के बाघ समृद्ध क्षेत्रों के साथ इसे जोड़ने के लिए वन्य जीव गलियारों को बढ़ाने पर भी काम कर रहा है, इनकी चर्चा हम यहाँ भी कर चुके हैं। इसी प्रकार से ग्रामीणों को पर्यटन से संबंधित गतिविधियों में रोजगार के अवसरों के साथ उन्हें स्वैच्छिक रूप से एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होने का भी विकल्प प्रदान किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर लगभग 40 की संख्या में छितरे हुए गांव हैं इस क्षेत्र में, तो उन गांवों की सुरक्षा के साथ साथ उन गांवों की आजीविका का भी एक पर्याप्त प्रबंधन हो जाए, इसलिए ग्रामीण क्षेत्रों में या ग्रामीण लोगों को ये अवसर प्रदान करना और ये विकल्प प्रदान करना कि वो अपने क्षेत्र से दूसरे स्थान पर भी स्थानांतरित हो सकते हैं और उनके लिए एक इको टूरिज्म के माध्यम से रोजगार की बेहतर व्यवस्था करना भी इस पूरी योजना का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। तो ये हमने बात कर ली जो छत्तीसगढ़ में गुरु घासीदास तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व की स्थापना हुई है। छत्तीसगढ़ का चौथा टाइगर रिजर्व है और भारत का ओवरऑल ये छप्पनवां टाइगर रिजर्व है। एक और महत्वपूर्ण चर्चा हमारे लिए महत्वपूर्ण है, महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा हमारे लिए जरूरी है और वो टॉपिक है प्राकृतिक खेती। ये चर्चा में इसलिए आया है क्योंकि हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इस पर प्राकृतिक खेती पर एक महत्वपूर्ण मिशन को मंजूरी प्रदान की है। इसके कारण ये पूरा टॉपिक चर्चा में आ जाता है। तो सबसे पहले राष्ट्रीय प्राकृतिक खेती मिशन, जिसको केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 25 नवंबर 2024 को मंजूरी प्रदान की है, इस पर चर्चा कर लेते हैं। ये किसके अंतर्गत काम करेगा? ये जो मिशन है ये कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के तहत काम करेगा और वस्तुतः इसका जो महत्वपूर्ण उद्देश्य होगा वो होगा पूरे भारत में रसायन मुक्त खेती को रसायन मुक्त खेती को बढ़ावा देना, यानी एक ऐसी खेती को बढ़ावा देना जिसमें हम कीटनाशकों का इस्तेमाल ना करें, जिसमें हम पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि वो उसके न केवल खाने के स्तर पर बल्कि मानव स्वास्थ्य के अंतर्गत भी कई हानिकारक प्रभाव देखे गए हैं। अगर हम प्राकृतिक खेती की परिभाषा की बात करें तो ये परिभाषा आप विशेष रूप से याद कर लीजिएगा, क्योंकि आपके एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से ये महत्वपूर्ण है। और वो परिभाषा इस प्रकार से है कि प्राकृतिक खेती एक रसायन मुक्त कृषि प्रणाली है। किस प्रकार की प्रणाली है? एक रसायन मुक्त कृषि प्रणाली है जो केवल पशुधन और पौधों पर आधारित इनपुट का प्रयोग करती है, जिससे टिकाऊ कृषि को बढ़ावा मिलता है, सस्टेनेबल कृषि को बढ़ावा मिलता है, एक ऐसी कृषि को बढ़ावा मिलता है जो समय के साथ न केवल आवश्यकताओं को पूरा करेगी बल्कि सोइल हेल्थ को भी बनाए रखेगी। ये इसकी महत्वपूर्ण परिभाषा है, इसको याद कर लीजिएगा। इसके बारे में कुछ और बुनियादी तथ्यों को जानने की कोशिश करते हैं। अगर हम इस मिशन की पृष्ठभूमि के बारे में बात करें तो वर्ष 2019 से 24 में शुरू की गई भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति का ही ये एक अपग्रेडेड संस्करण है, एक उन्नत संस्करण है। और केंद्र ने वित्तीय वर्ष 2022-23 में नमामि गंगे योजना के तहत गंगा नदी के किनारे 5 किलोमीटर की एक पट्टी में प्राकृतिक खेती को बढ़ावा दिया था। तो इसकी पृष्ठभूमि के रूप में आप इस योजना को भी देख सकते हैं। इस योजना के लिए, इस मिशन के लिए कितना बजट रखा गया है, इसका जो परिव्यय रखा गया है वो दो हजार चार सौ इक्यासी करोड़ रुपए रखा गया है, जिसमें 2025-26 तक केंद्र सरकार से एक हजार पांच सौ चौरासी करोड़ रुपए और राज्यों से आठ सौ सत्तानवे करोड़ रुपए मिलेंगे। इन सबको विशेष तौर से ध्यान में रख लीजिएगा, क्योंकि एग्जामिनेशन में ये प्रश्न आ सकता है और इस प्रकार के अगर आंकड़े आप प्रस्तुत करेंगे अपने उत्तर पुस्तिका में तो आपके लिए विशेष रूप से लाभदायक होंगे, नंबरों को दिलाने वाले मार्क्स होंगे, नंबरों को दिलाने वाले तथ्य होंगे। इसका लक्ष्य क्या है? इसका पूरा जो मिशन का लक्ष्य है प्राकृतिक खेती से संबंधित, ये अगले दो वर्षों में अतिरिक्त 7.5 लाख हेक्टेयर क्षेत्र को कवर करना चाहता है और एक करोड़ किसानों तक प्राकृतिक खेती को फैलाना चाहता है। इसका एक महत्वपूर्ण लक्ष्य है। और बुनियादी तथ्य इस प्रकार से हैं कि इस मिशन की महत्वपूर्ण विशेषताएं इस प्रकार से होंगी कि उच्च उर्वरक खपत वाले क्षेत्रों के साथ साथ जो न्यूनतम प्राकृतिक कृषि पद्धतियों वाले जिले हैं उस पर ध्यान केंद्रित केंद्रित किया जाएगा। यानी जहां पर प्राकृतिक खेती का इस्तेमाल बेहद कम होता है वे जिले, और साथ ही जहां पर रसायनों का बेहद ज्यादा इस्तेमाल होता है खेती के अंतर्गत, उन जिलों को पहले टारगेट किया जाएगा।
इसके लिए जरूरी है कि कुछ लोगों को, किसानों को प्रशिक्षण भी प्रदान किया जाए और उनको संसाधन भी प्रदान किया जाए। प्रशिक्षण और संसाधन के लिए 2000 प्राकृतिक खेती मॉडल प्रदर्शन फॉर्म स्थापित किए जाएंगे किसान विज्ञान केंद्र के अंतर्गत, ताकि वो एक मॉडल के रूप में काम कर सके, एक उदाहरण के रूप में काम कर सके। इसके अलावा अठारह लाख पिछहत्तर हजार किसानों को प्राकृतिक कृषि पद्धतियों में प्रशिक्षित करने का काम किया जाएगा, उनको ट्रेनिंग दी जाएगी और दस हजार जैव इनपुट संसाधन केंद्र जो कि प्राकृतिक खेती के अंतर्गत विशेष रूप से महत्वपूर्ण होते हैं और पशुधन और पौधों आधारित जो एक खाद के इस्तेमाल को बढ़ावा देते हैं, इस प्रकार के केंद्र आवश्यक इनपुट के अंतर्गत महत्वपूर्ण है, तो ये भी उपलब्ध कराए जाएंगे। इनकी संख्या बेहद ज्यादा रखी गई है ताकि सभी किसानों तक इनकी पहुंच को स्थापित करने की कोशिश की जा सके। तो ये महत्वपूर्ण तथ्य हैं। फोकस क्षेत्र हमने जान लिया। प्रारंभ में जो भौगोलिक फोकस होगा वो मिशन का जो लक्ष्य है वो 16 राज्यों के 228 जिले होंगे जहां उर्वरकों की जो बिक्री है वो अधिक है और प्राकृतिक खेती कम अपनाई जाती है। जैसा कि अभी आपको बताया गया था कि ऐसे जिलों को पहले टारगेट किया जाएगा जहां पर रसायनों का ज्यादा इस्तेमाल होता है और प्राकृतिक खेती की कम स्थिति पाई जाती है, कम प्रचलन है। तो ऐसे जिले 16 राज्यों में 228 जिले हैं, इनकी पहचान कर ली गई है। किसानों को सहायता के अंतर्गत रासायनिक इनपुट पर निर्भरता कम करने के लिए किसानों को प्राकृतिक कृषि पद्धतियों के साथ साथ मृदा पुनरुद्धार यानी सोयल को फिर से पुनर्जीवित करने का प्रयास करना और कीट प्रबंधन में भी प्रशिक्षित किया जाएगा ताकि किसान इस व्यवस्था को पूरी अच्छी तरह से अपना सके। तो मिशन के लाभ किस प्रकार से होंगे? एक तो किसानों की कम इनपुट लागत आएगी, यानी किसानों का जो खर्च होता है किसी फसल को एक बोने से लेकर के और काटने तक, तो उस खर्च में कमी लाने की कोशिश की जाएगी। बाहरी रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों की आवश्यकता को कम करके विशेष रूप से इनपुट लागत को कम करने की कोशिश की जाएगी। इससे सोयल हेल्थ में भी सुधार होगा और सोयल हेल्थ में सुधार होगा यानी मृदा स्वास्थ्य में सुधार होगा, रसायनों से जुड़े स्वास्थ्य जो जोखिम है वो भी कम हो जाएंगे और अधिक स्वस्थ और पौष्टिक भोजन भी उपलब्ध होगा। ये इसका एक महत्वपूर्ण लाभ है। इसके अलावा मिट्टी की उर्वरता को लंबे समय तक बनाए रखने में मदद मिलेगी। जल उपयोग दक्षता में वृद्धि होगी। जितना जल वर्तमान में किसी फसल को बोने से लेकर काटने तक इस्तेमाल होता है, प्राकृतिक खेती के इस्तेमाल से जो जल की दक्षता है, जल उपयोग दक्षता है, उसमें भी वृद्धि होगी। जैव विविधता को बनाए रखने में मदद मिलेगी, बायोडायवर्सिटी को बनाए रखने में मदद मिलेगी और जो क्लाइमेट रेजिलियंस है, जो जलवायु लचीलापन है, उसको भी बढ़ावा देने में मदद मिलेगी। ये इसके कुछ महत्वपूर्ण लाभ हैं और आपके एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से विशेष रूप से इन सभी लाभों को याद रखने की आवश्यकता है। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। आप जानते हैं कि हाल ही में दिल्ली एनसीआर के क्षेत्र में वायु गुणवत्ता का स्तर बेहद ज्यादा खराब चला गया और जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो लगातार 400 से ऊपर ही मार्क कर रहा था, जो वायु गुणवत्ता की गंभीरतम स्थिति को, सीवियर स्थिति को प्रदर्शित करता है।
दिल्ली एनसीआर दिल्ली एनसीआर और आसपास के इलाकों में वायु गुणवत्ता को बनाए रखने की जो ज़िम्मेदारी है, वो वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग की है। और हाल ही में जब ये मुद्दा सुप्रीम कोर्ट के पास पहुँचा तो इस पर भी लगातार सवाल उठाए गए। तो हमारे लिए हमने अलग अलग वायु गुणवत्ता के मुद्दे पर विस्तार से चर्चा की है अलग अलग प्रोग्राम के अंतर्गत। आज हम यहाँ पर वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग के बारे में कुछ बेसिक जानकारी हासिल करेंगे। तो चलिए सबसे पहले खबर को ही विस्तार से जान लेते हैं। बेसिक खबर हमने जान ली है। दिल्ली में वायु प्रदूषण गंभीर चिंता का विषय बना हुआ है। सर्वोच्च न्यायालय ने प्रदूषण नियंत्रण के अपर्याप्त उपायों के लिए CAQM यानी commission for air quality management की आलोचना की और CAQM NCR में वायु गुणवत्ता की निगरानी के साथ साथ उसके प्रबंधन के लिए मुख्य रूप से जिम्मेदार है। खराब वायु गुणवत्ता में गंभीर स्वास्थ्य जोखिम उत्पन्न होता है। आप जानते हैं कि अगर लंबे समय तक वायु गुणवत्ता बेहद ज्यादा खराब बनी रहती है तो उससे मानव स्वास्थ्य पर लगातार नकारात्मक असर पड़ता है। और जो विशेष तौर से जो PM two point five particulate matter two point five है, वो हमारे सांस के जरिए, हमारे मुँह के जरिए हमारे लंग्स में प्रवेश कर सकता है और समय के साथ न केवल हमें श्वसन संबंधी बीमारियाँ हो सकती हैं, बल्कि वो हमारे फेफड़ों में कैंसर के लिए भी जिम्मेदार हो सकता है। तो लगातार ये स्वास्थ्य जोखिम बढ़ता चला जाता है अगर वायु गुणवत्ता बेहद खराब रहती है। विशेषकर कमजोर समूहों के लिए वायु गुणवत्ता का खराब होना ज्यादा खतरनाक होता है और कमजोर समूहों में बच्चे, वृद्ध यानी जो 60-65 वर्ष की आयु से अधिक के लोग हैं और प्रेग्नेंट वुमेन आती हैं, गर्भ गर्भावस्था में जो महिलाएँ हैं वो कमजोर समूहों के अंतर्गत आ जाती हैं। न्यायालय ने ये कहा है कि जो अलग-अलग तरह से जो उत्सर्जन हो रहा है अलग-अलग गैसेस का जो वायुमंडल में प्रदूषण को बढ़ाते हैं, साथ ही यातायात और निर्माण पर अंकुश लगाने सहित कुछ तत्काल कार्रवाइयां लगातार की जानी चाहिए और इन कार्रवाइयों को उठाने का भी आग्रह न्यायालय के द्वारा किया गया। अब हम जानने की कोशिश करते हैं कि जो commission for air quality management है वो वस्तुतः है क्या। उसकी जो स्थापना है, इसकी स्थापना या इसका जो गठन है वो वर्ष 2020 में एक अध्यादेश के माध्यम से किया गया था। अध्यादेश के माध्यम से इसको स्थापित किया गया था, लेकिन बाद में एक संसदीय अधिनियम को लाकर के अध्यादेश को प्रतिस्थापित किया गया और ये संसदीय अधिनियम वर्ष 2021 में आया था। वैसे वह अध्यादेश के माध्यम से वर्ष 2020 में CAQM को गठित किया जा चुका था। उद्देश्य क्या है? एनसीआर और आसपास के क्षेत्रों में, आसपास के इलाकों में वायु गुणवत्ता संबंधी मुद्दों का समन्वय करना, यानी उनका कोऑर्डिनेशन करना, उन पर अनुसंधान करना यानी रिसर्च करना, उनकी पहचान करना और उनका समाधान सुनिश्चित करना। अगर हम इसकी प्रारंभिक संरचना की बात करें, जब इसको स्थापित किया गया था तो इसमें मूल रूप से 15 सदस्य थे, जिसमें केंद्र और राज्य सरकारों, गैर सरकारी संगठनों और अन्य एजेंसियों के अधिकारी भी शामिल थे। वर्तमान में इसमें सदस्यों की जो संख्या है वो 27 है और इसकी जो पूर्ववर्ती गठन, इसका जो पूर्ववर्ती आप कह सकते हैं ऑर्गेनाइजेशन था, इससे पहले जो इस क्षेत्र में वायु गुणवत्ता के मानकों का समन्वय करने वाली संस्था थी, वो संस्था कौन सी थी? वो संस्था थी EPCA, यानी environmental pollution prevention and control authority, पर्यावरण प्रदूषण रोकथाम और नियंत्रण प्राधिकरण था। CAQM ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा स्थापित इस संस्था का स्थान लिया। तो इस संस्था को कब स्थापित किया गया था? पर्यावरण प्रदूषण रोकथाम और नियंत्रण प्राधिकरण को उन्नीस सौ अट्ठानवे में स्थापित किया गया था और सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय इसमें विशेष रूप से महत्वपूर्ण रहा था। और इसी के द्वारा जो, जो graded response action, graded response action plan है, जो कि जो वायु गुणवत्ता के अलग-अलग स्तरों के आधार पर अलग-अलग तरह के एक्शन प्लान की को उल्लेख करता है, इसी संस्था के द्वारा ये शुरू किए गए थे। और वर्तमान में graded action action plan, graded response action plan का जो क्रियान्वयन है वो किसके द्वारा किया जाता है? Commission for air quality management, air quality management के द्वारा किया जाता है। तो इसी के कामों को ये अब आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। इसकी शक्तियां किस प्रकार सी है, इसके कार्य करने के अधिकारों के बारे में अगर हम जानकारी हासिल करें तो एनसीआर और आसपास के क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता की सुरक्षा और सुधार के लिए सभी आवश्यक उपाय ये कर सकता है। कुछ महत्वपूर्ण निर्देश भी जारी कर सकता है। इसमें वायु गुणवत्ता संबंधी मुद्दों से संबंधित निर्देश जारी करने और शिकायतों पर विचार करने की इसकी शक्ति है। कुछ एनफोर्समेंट पावर भी इसको प्रदान की गई है, प्रवर्तनकारी शक्तियां भी प्रदान की गई है। जैसे अधिनियम की धारा 14 के तहत, जिस अधिनियम के तहत इसका स्थापना हुआ है, उस अधिनियम की धारा 14 के तहत जो commission for air quality management है वो अपने आदेशों का पालन करने में विफल रहने वाले अधिकारियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की शुरुआत, कड़ी कार्रवाई की पहल कर सकता है। ये शक्तियां इस प्रकार से इसे प्रदान की गई है। COP 29 की बैठक आप जानते हैं कि अजरबैजान के बाकू में 11 नवंबर से 22 नवंबर को संपन्न होनी थी, लेकिन अपने नियत अवधि से आगे लगातार वार्ता चलती रही और इसमें कुछ महत्वपूर्ण ऐसे निर्णय आए हैं जिससे एक निराशाजनक स्थिति सामने आई है। विशेष तौर से क्लाइमेट फाइनेंस यानी जलवायु वित्त मैकेनिज्म को खड़ा करने के अंतर्गत जितनी अपेक्षा की गई थी विकास विकसित देशों से, वो अपेक्षा पूरी नहीं हो पाई है। सामान्य तौर से माना जा रहा था कि वर्ष 2026 से आगे विकसित देश विकासशील देशों को जलवायु कार्रवाई के लिए एक ट्रिलियन डॉलर की वार्षिक मदद उपलब्ध कराएंगे, लेकिन अभी तक जो इस समझौते के अंतर्गत एक विकसित देश विकासशील देशों को मदद देने के लिए सहमत हुए हैं, वो राशि कितनी है? वो राशि है 300 बिलियन डॉलर वार्षिक, जो अपने आप में बेहद कम है और जलवायु कार्रवाई के प्रयासों को सीमित करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। यानी जलवायु परिवर्तन के खिलाफ जिस लड़ाई की हमें आवश्यकता थी उसमें क्लाइमेट फाइनेंस मैकेनिज्म विशेष रूप से महत्वपूर्ण था और उसमें इतनी कम व्यवस्था करना क्लाइमेट गोल्स को हासिल करने के प्रति एक नकारात्मक स्थिति को प्रदर्शित करता है। तो बहुत अच्छी खबर COP 29 से नहीं आई है और इसीलिए जो क्लाइमेट वार्ताओं का जो स्ट्रक्चर है उस पर भी लगातार सवाल खड़े हो रहे हैं। इसी के बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे कि COP 29 में किस प्रकार से निराशाजनक परिणाम हमारे सामने आते हैं। बाकू यानी अजरबैजान के बाकू शहर में COP 29 जलवायु शिखर सम्मेलन जलवायु वित्त पर निराशाजनक समझौतों के साथ समाप्त हुआ है। विकसित देशों ने विकासशील देशों के लिए केवल प्रतिवर्ष केवल 300 बिलियन डॉलर जुटाने पर सहमति व्यक्त की है, जबकि आवश्यक कितने थे? एक ट्रिलियन डॉलर थे। और ये राशि भी 2035 में ही शुरू हो पाएगी, जबकि वर्ष 2026 से ही एक ट्रिलियन डॉलर के राशि की आवश्यकता थी बेहतर क्लाइमेट एक्शन के लिए। जलवायु वार्ताओं की एक अप्रभावशीलता भी ये स्थिति प्रकट करती है। जिस प्रकार से पिछले पंद्रह वर्षों में जलवायु वार्ताओं के परिणाम आए हैं वो उम्मीदों से काफी कम है और वर्तमान कार्रवाइयां जो हैं, क्लाइमेट एक्शन जो है, वो वर्ष 2015 पेरिस समझौते द्वारा जो निर्धारित उत्सर्जन कटौती के लक्ष्य हैं उनको पूरा करने के लिए बिल्कुल अपर्याप्त है। आप जानते हैं कि जो सबसे महत्वपूर्ण लक्ष्य है पेरिस समझौते वर्ष 2015 का, वो ये है कि जो ग्लोबल वार्मिंग यानी वैश्विक औसत तापमान वार्षिक वृद्धि दर है उसको दो डिग्री सेल्सियस से नीचे और संभव हो तो 1.5 डिग्री डिग्री सेल्सियस तक सीमित करने का लक्ष्य रखा गया है। और इसके लिए जरूरी है कि ग्रीन हाउस गैसेस के उत्सर्जन में कटौती की जाए और उसके उत्सर्जन में कटौती करने के लिए जरूरी है कि सामाजिक और आर्थिक व्यवस्थाओं में बहुत से परिवर्तन करने पड़ेंगे। विकासशील देशों के पास उतने संसाधन उपलब्ध नहीं है कि वो इस प्रकार के परिवर्तन कर सके, इसलिए विकसित देशों की ये जिम्मेदारी बनती है जो कि ऐतिहासिक रूप से ग्रीन हाउस गैसेस के उत्सर्जन में सबसे ऊपर रहे हैं, उनकी ये जिम्मेदारी बनती है कि वो विकासशील देशों के सामाजिक आर्थिक ढांचे में परिवर्तन के लिए जलवायु वित्त की एक महत्वपूर्ण व्यवस्था को बनाने में योगदान दे, ताकि वो अपनी जलवायु कार्रवाई को बढ़ा सके, विकासशील देश अपनी जलवायु कार्रवाई को आगे बढ़ा सके और उत्सर्जन में कटौती कर सके। लेकिन वित्त की इतनी कम व्यवस्था अपने आप में जलवायु कार्रवाई के जो लक्ष्य हैं उनको प्राप्त करने के अंतर्गत बहुत कम बैठती है और जो कि जलवायु वार्ताओं की विफलता की ओर भी एक संकेत प्रदान करता है। वर्ष 2030 तक जो वैश्विक उत्सर्जन है ग्रीन हाउस गैसेस का, उसमें जो अपेक्षित कमी है वो कितनी है? वो अपेक्षित कमी 43% की है और 43% भी 2019 के स्तर से 43% की कमी की अपेक्षा की गई है। लेकिन वर्तमान में जो क्लाइमेट एक्शन है पूरे विश्व के, उसमें उसके माध्यम से केवल दो प्रतिशत के उत्सर्जन की कमी ही हो सकती है, जो अपने आप में दिखाता है कि जो हमारे क्लाइमेट गोल्स हैं और जो हमारे क्लाइमेट एक्शन है उनके बीच कितना बड़ा गैप बना हुआ है। अगर इस गैप को भरना है तो बेहतर क्लाइमेट फाइनेंस मैकेनिज्म को खड़ा करना पड़ेगा, जलवायु वित्त तंत्र को खड़ा करना पड़ेगा, जिससे विकासशील देश एक सामाजिक आर्थिक ढांचे में इस प्रकार से परिवर्तन कर सके ताकि वो अपने जलवायु गोल्स को, जलवायु लक्ष्यों को प्राप्त कर सके। तो इस प्रकार की व्यवस्था खड़ी होती हुई नहीं दिखाई दे रही है। इसलिए हम जलवायु समझौतों के एक ऐतिहासिक संदर्भों को भी जानने की कोशिश करेंगे और जब हम इसके ऐतिहासिक संदर्भों की कोशिश करते हैं तो इसमें 1992 का पृथ्वी सम्मेलन रियो डी जेनेरियो जो ब्राजील में हुआ था वो आ जाता है। इस व्यवस्था में 92 के जो पृथ्वी सम्मेलन था उसमें सबसे पहले ये बात निकल करके आई थी जो कि वर्तमान में जो सबसे बड़ी पर्यावरणीय समस्या है वो पर्यावरणीय समस्या क्या है, जलवायु परिवर्तन है। जलवायु परिवर्तन सबसे बड़ी पर्यावरणीय समस्या है और इस समस्या के समाधान के लिए 1994 में UNFCCC यानी United Nation Framework Convention on Climate Change की व्यवस्था अस्तित्व में आई और इसी के अंतर्गत कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, जिसमें देश, जो देश इसके जो पक्षकार हैं वो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज के रूप में सामने आते हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की वार्षिक सम्मेलन की शुरुआत उन्नीस सौ पचानवे में हुई और पहला सम्मेलन बर्लिन में हुआ, जर्मनी में हुआ। और इसके बाद अब ये COP 29 की बैठक हुई है। लगातार इसमें इस प्रकार के निर्णय सामने आ रहे हैं जो जलवायु लक्ष्यों के अनुरूप नहीं दिख रहे हैं। इसका एक कारण ये भी माना जाता है कि जो क्लाइमेट फाइनेंस की जो हमारी जलवायु वार्ता स्ट्रक्चर है जो UNFCCC के अंतर्गत है, वो अन्य जो बहुपक्षीय प्रणालियां हैं उसके सिद्धांतों के उलट है। उसके सिद्धांतों के उलट किस प्रकार से है? उसके सिद्धांतों के उलट इस प्रकार से है कि चाहे हम वर्ल्ड बैंक की बात करें, चाहे हम IMF की बात करें या फिर WTO की बात करें, इन सभी व्यवस्थाओं में जो विकसित देश हैं, जो प्रभावशाली देश हैं, उनके द्वारा ही नियम बनाए गए हैं और उनके द्वारा ही उनका संचालन सामान्यतः किया जाता है। और लगातार विकसित देश इन व्यवस्थाओं में अपना प्रभाव इन नियमों के माध्यम से बनाए रख, रखते हैं। लेकिन जो United Nation Framework Convention on Climate Change की व्यवस्था है, इस व्यवस्था के अंतर्गत लगातार विकसित देशों की क्लाइमेट चेंज को लेकर के एक जिम्मेदारी को तय किया गया है और इस प्रकार से ये समानता और निष्पक्षता के सिद्धांत पर जो ये वार्ता गठित होती है, ये इन सिद्धांतों के, ये अन्य बहुपक्षीय प्रणालियों के सिद्धांतों के विपरीत है।
और ये बात ये बात जो विकसित देश हैं उनको 1997 के क्योटो प्रोटोकॉल के अंतर्गत ही महसूस हो गई थी, जब क्योटो प्रोटोकॉल के अंतर्गत विकसित देशों की एक खास ज़िम्मेदारी को तय किया गया और न केवल उनकी ज़िम्मेदारी को तय किया गया, ये भी कहा गया कि अगर वो एक निश्चित मात्रा में उत्सर्जन कटौती नहीं करते हैं तो उनको दंडित भी किया जाएगा। तो ये एक ऐसी व्यवस्था के रूप में यूएनएफ ट्रिपल सी विकसित हुआ है जो कि अन्य बहुपक्षीय प्रणालियों के सामान्य सिद्धांतों के विपरीत है। इसलिए समय के साथ विकसित देशों ने धीरे धीरे इस व्यवस्था का विरोध करना शुरू हो गया, किया और ये विरोध उनका शुरू हुआ वर्ष 2005 में जब क्योटो प्रोटोकॉल की व्यवस्था को एनफोर्स किया गया। क्योटो प्रोटोकॉल अस्तित्व में उन्नीस सौ सत्तानवे में आया, लेकिन इसको रेटिफिकेशन, जो एक सामान्य रेटिफिकेशन की आवश्यकता थी, अनुमोदन की आवश्यकता थी, वो वर्ष 2005 में प्राप्त हुई और 2005 में क्योटो प्रोटोकॉल को एनफोर्स किया गया। लेकिन विकसित देश ये बात समझ चुके थे कि ये वार्ताओं का जो पूरा स्ट्रक्चर है, वार्ताओं की जो पूरी संरचना है, वो उसके खिलाफ जा सकती है, इसलिए उन्होंने इसका विरोध करना शुरू कर दिया। और इसका सबसे महत्वपूर्ण उदाहरण है यूएसए, जो कि उन्नीस सौ सत्तानवे के क्योटो प्रोटोकॉल को निर्मित करने के अंतर्गत महत्वपूर्ण भूमिका में था, लेकिन वर्ष 2005 में उसने इसको रेटिफाई नहीं किया, इसका अनुमोदन नहीं किया और इस तरह की वार्ताओं से वो अलग बना रहा। लगातार उन्होंने इस तरह के जो क्लाइमेट फाइनेंस, क्लाइमेट वार्ता को लेकर के जो स्ट्रक्चर है उसको कमजोर करने की कोशिश की और पहला प्रयास ये वर्ष 2009 के कोपेनहेगन शिखर सम्मेलन में किया गया, लेकिन विकसित देशों को उसके अंतर्गत सफलता नहीं मिली। उनको पहली सफलता तब मिली जब 2015 में पेरिस समझौता हमारे सामने आया और पेरिस समझौते में उत्सर्जन कटौती के लिए न केवल विकसित देशों को जिम्मेदार ठहराया गया बल्कि विकासशील देशों को भी जिम्मेदार ठहराया गया और विकासशील देशों से भी अपेक्षा की गई कि वो अपने नेशनली डिटरमिन्ड कंट्रीब्यूशन यानी एनडीसी लक्ष्यों के तहत उत्सर्जन में कटौती का एक लक्ष्य निर्धारित करें और जलवायु परिवर्तन की समस्या से निपटने में अपने योगदान को भी सुनिश्चित करें। वो कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि विकसित देशों की एक सफलता थी, क्योंकि ऐतिहासिक रूप से पिछले डेढ़ सौ वर्षों में सबसे अधिक ग्रीन हाउस गैसेस के उत्सर्जन के लिए विकसित देश जिम्मेदार रहे हैं, लेकिन उन्होंने अपनी इस ज़िम्मेदारी को विकासशील देशों पर भी डाला और विकासशील देश भी एनडीसी के अंतर्गत अपने उत्सर्जन कटौती के लक्ष्यों को घोषित करने के अंतर्गत बाध्य बाध्य हुए। लेकिन इसके बावजूद भी एक क्लाइमेट फाइनेंस की व्यवस्था को वो ध्वस्त नहीं कर पाए विकसित देश। तो क्लाइमेट फाइनेंस मैकेनिज्म के अंतर्गत उन पर ज़िम्मेदारी डाल दी गई कि उनकी ऐतिहासिक ज़िम्मेदारी बनती है और इसलिए विकासशील देशों को वो एक फंड उपलब्ध करवाएँ और एक क्लाइमेट फाइनेंस फंड के अंतर्गत विकसित देश विकासशील देशों को सालाना 100 बिलियन डॉलर की व्यवस्था देने के लिए मजबूर हुए। लेकिन इस 100 बिलियन डॉलर की व्यवस्था के अंतर्गत भी लगातार इस व्यवस्था को भी टारगेट करने की कोशिश की गई और इसका टारगेट करने का आधार यह था कि पिछले विकसित देशों का यह कहना था कि लगातार क्लाइमेट एक्शन के लिए इसके विस्तार करने की आवश्यकता है और इसके विस्तार में जो इसमें योगदान करता देश है उनके भी योगदान को बढ़ा, बढ़ाने की आवश्यकता है, विशेष रूप से सऊदी अरब, सिंगापुर और जो चीन है, क्योंकि पिछले दो दशकों में काफी ऐसे देश हैं जो कि और अधिक अमीर हुए हैं, इसलिए वो क्लाइमेट फाइनेंस के अंतर्गत अपना योगदान दे। और इस योगदान की जो चर्चा थी वो COP 29 बाकू में विशेष रूप से लगातार चर्चा में रही थी, लेकिन योगदान आधार को बढ़ाने के अंतर्गत विकासशील देशों ने इसका विरोध किया, चीन ने भी इसका विरोध किया, क्योंकि चीन से भी लगातार डिमांड की जा रही थी कि वो भी क्लाइमेट फाइनेंस में विशेष रूप से योगदान दे। लेकिन उसके विरोध के कारण ये माना जा रहा है कि जो विकासशील देशों का विरोध, योगदान आधार को बढ़ाने का जो विरोध है, उसी के कारण विकसित देशों ने जो एक ट्रिलियन डॉलर की डिमांड थी क्लाइमेट फाइनेंस के अंतर्गत, उस डिमांड पर सहमत न होकर केवल 300 बिलियन डॉलर के क्लाइमेट फाइनेंस पर वो सहमत हुए हैं और ये व्यवस्था भी 2035 में लागू होगी, जबकि वर्ष 2026 से ही एक ट्रिलियन डॉलर की व्यवस्था की डिमांड की जा रही थी। तो इस प्रकार से ये वैश्विक शक्ति संतुलन के अंतर्गत भी विशेष रूप से चर्चाएँ उलझ गई हैं और लगातार विकसित देशों की कोशिश है कि वो क्लाइमेट फाइनेंस के अंतर्गत अन्य देशों, विकासशील, अमीर विकासशील देशों के भी योगदान आधार को बढ़ाएँ और यही कारण माना जा रहा है कि लगातार ये चर्चाएँ अपने मुख्य मुद्दों से लगातार भटकती जा रही हैं। इन चर्चाओं में एक विघटन की स्थिति देखने में आ रही है, जो अभी आपको बताया गया है वही सब यहाँ पर लिखा गया है। बेसिक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर कर दिया गया है और लगातार कोशिश की जा रही है कि जलवायु वित्त को लेकर के जो विकसित देशों का एक उत्तरदायित्व बनता है उस व्यवस्था को कमजोर किया जाए और योगदान आधार में वृद्धि की जाए। विकसित देशों का यह कहना है कि जो क्लाइमेट फाइनेंस के अंतर्गत योगदान आधार है उसको विस्तृत किया जाए। तो मुख्य रूप से जो क्लाइमेट वार्ता का, जो जलवायु वार्ता का स्ट्रक्चर है उसमें उत्सर्जन में कटौती जितनी होनी चाहिए ना तो वो कटौती हो पा रही है और वित्त पोषण में भी जितनी वृद्धि होनी चाहिए वो न, नहीं वृद्धि हो रही है, जिससे विकासशील देशों का विकसित देशों पर जो विश्वास है वो बेहद कम हुआ है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो क्लाइमेट चेंज के अंतर्गत जो वार्ताएँ हैं, जो कोप ट्वेंटी कोप बैठकें हैं, वो पूरी तरह से निरर्थक हैं। उसमें कुछ महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा होती है, विशेष रूप से कम विकसित देशों और द्वीपीय देश जो कि क्लाइमेट चेंज की समस्या से सबसे ज्यादा प्रभावित हो सकते हैं, उनको अपनी आवाज रखने का मौका प्राप्त होता है और जितना भी क्लाइमेट फाइनेंस गठित किया गया है उससे इनको कुछ मदद भी मिल जाती है। इनमें दो देश महत्वपूर्ण हैं, चाहे वो प्रशांत महासागर का देश हो, तुवालू द्वीप समूह हो या मार्शल द्वीप समूह हो, ये छोटे द्वीपीय देश हैं, इनको इस प्रकार की वार्ताओं से निश्चित रूप से मदद मिलती है। इसलिए वार्ताओं को आगे बढ़ाए जाने की आवश्यकता है, लेकिन जलवायु परिवर्तन से लड़ने के लिए एक वैश्विक मंच के रूप में जलवायु वार्ताओं की जो प्रभावशीलता है वो गंभीर रूप से कम हुई हो गई है और ये COP 29 का सबसे दुखद लेकिन वास्तविक सच है। COP 29 की बैठक का एक निष्कर्ष यही निकलता है। अब आपके लिए कुछ प्रश्न है जिन प्रश्नों के उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देने हैं। पहला प्रश्न है, गुरु घासीदास तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व के साथ भारत में टाइगर रिजर्व की संख्या बढ़कर कितनी हो गई है? आपके ऑप्शंस हैं 54, चौवन, पचपन, छप्पन, सत्तावन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी प्राकृतिक खेती की विशेषता नहीं है? नहीं है बतानी है आपको। पहला ऑप्शन है रासायनिक कीटनाशकों का प्रयोग, दूसरा ऑप्शन है जैव उर्वरकों का उपयोग, तीसरा ऑप्शन है मिट्टी की उर्वरता के लिए मल्चिंग, चौथा ऑप्शन है फसल विविधीकरण। तीसरा प्रश्न है CAQM यानी commission for air quality management ने एनसीआर और आसपास के इलाकों में वायु गुणवत्ता के लिए जिम्मेदार किस पूर्व निकाय का स्थान लिया है? आपके ऑप्शन है केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, पर्यावरण प्रदूषण रोकथाम एवं नियंत्रण प्राधिकरण, राष्ट्रीय हरित अधिकरण और पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। आपका चौथा प्रश्न है, COP 29 में विकासशील देशों के लिए विकसित देशों द्वारा सहमत वार्षिक जलवायु वित्त राशि क्या है? आपके ऑप्शन है 100 बिलियन डॉलर, 1 ट्रिलियन डॉलर, 500 बिलियन डॉलर या 300 बिलियन डॉलर। इन सभी प्रश्नों के उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर देने हैं। फिर से एक नए सेशन में आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।